Hey everyone, we hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे। गाइस, लास्ट लेक्चर में हमने परचेज बुक के सभी टॉपिक के बारे में डिस्कस कर लिया था और हमने कहा था कि हम नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यस गाइस, आज हम आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं और गाइस उसी के साथ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक भी लेकर आए हैं जो लास्ट क्लास में डिस्कस नहीं किया था। हम इसी क्वेश्चन के हेल्प से आपको वो टॉपिक समझाने वाले हैं ताकि वो टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आपको एंड तक इस वीडियो में बने रहना है ताकि आपको सारी चीजें क्लियर हो जाए और एग्जाम में आपके 3 to 4 marks confirm हो जाए। तो चलिए गाइस स्टार्ट कर रहे हैं इस लेक्चर को, let's start. तो देखिए गाइस, 3 to 4 marks का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? Messrs Ram Narayan and son of Kerala, guys Kerala के रहने वाले हैं, who are dealers in readymade garments, readymade garment का उनका बिजनेस है। परचेज the following, ये परचेज किया 2017 मई 2 को। Purchase from fashion house, fashion house से खरीदा है, मुंबई मतलब outside the state, Maharashtra. 100 shirt at the rate of 1800 per shirt, all right. 75 t-shirt at the rate of 1600 per piece, all right. Less trade discount 20% और freight charges payable 10,000, that is very important. Yes guys, तो ये हमने यहाँ पर कैश में नहीं बोला गया है और जिस चीज में डील कर रहे हो वही परचेज कर रहे हो, तो ये परचेज बुक में आएगा। ठीक है गाइस। इसके बाद 10th को purchase from Apollo garments Kerala, 65 shirt at the rate of 2000 per piece, 80 t-shirt at the rate of 1500 per piece, less 20% trade discount and freight charges payable, that is 2000। Again ये भी इंपॉर्टेंट है जो डिस्कस करेंगे, और ये भी अगेन कैश में नहीं खरीदा है, जिस चीज में डील कर रहे हैं वही है, तो ये भी यहां पर परचेज बुक में आएगा। आगे 15 को purchase from garden furniture, furniture house से कोलकाता से 12 चेयर्स। गाइस इसका मतलब ये जिस उस चीज में नहीं हम डील कर रहे हैं, चेयर्स में डील नहीं कर रहे हैं, तो ये नहीं आएगा। Purchase from Amitabh shirt New Delhi for cash, cash दिया हुआ है, अगेन ये भी नहीं आएगा। ये दोनों हमारे यहाँ पर परचेज बुक में नहीं आएंगे। और prepare purchase book assuming CGST at the rate of 9% and SGST at the rate of 9%। अगर क्या हुआ आउटसाइड the state हुआ तो IGST कितना हो जाएगा गाइस, 18%। वेरी नाइस। तो करे स्टार्ट? यस भैया कीजिए स्टार्ट। चलो गाइस let's we start. सबसे पहले फॉर्मेट देखिए हमने बनाया हुआ है, purchase book of Messrs Ram Narayan and sons Kerala, date, particular, invoice number, ledger folio, detail, purchase, input CGST, input SGST, input IGST and total. ठीक है गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से, that is 2017 May 2।
किससे खरीदा है गाइस? फैशन हाउस था I think, yes fashion house, तो हम लिख देते हैं, आप पूरा लिख लेना, fashion house Mumbai Maharashtra. Alright guys, हमने क्या परचेस किया है? I think 100 shirt थी 1800। यस गाइस, तो हम यहाँ लिखते हैं 100 शर्ट्स, ठीक है, at the rate of 1800 each. Alright guys, ये कितना आ जाएगा डिटेल में 1,80,000। ऑलराइट, इसके बाद उसने बोला था 75 टी शर्ट थी, कितने की? 1600 की। Yes guys, 75 T shirt at the rate of कितने की? 1600 ईच। ठीक हो गया 80 बारह 1,20,000, 1,20,000, तो that would be 3 lakh, 3 lakh हो गया और कुछ नहीं बोला गया। इसके बाद ट्रेड डिस्काउंट दिया हुआ है 20%, तो यहाँ पर ट्रेड डिस्काउंट आपको पता है माइनस करते हैं, ट्रेड डिस्काउंट 20%, तो ये कितना आ जाएगा 60,000। गाइज एक बात ध्यान रखनी है, इसको ब्रैकेट में दिखाना है, नहीं तो कई बार क्या होता है ऐड कर जाते हैं और सारा क्वेश्चन गलत हो जाता है। That would be 2,40,000, ठीक है। उसके बाद ये हमने कहाँ से खरीदा है? मुंबई से, आउटसाइड the state है, तो यहाँ पर IGST लगेगा, तो हम यहाँ पर वर्ड यूज करेंगे इनपुट IGST, या IGST लिख देना या GST लिख दो, that is 18%। कितना हो जाएगा? 72 2 36 और 7 43, that is 43,200। इसको टोटल करेंगे, यहीं पर देखो डबल लाइन भी लगा दी मैंने, 2,83,200, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनना, अब क्या क्या चीज कहां पर जाएगी परचेज के अंदर, जो हमारी ट्रेड डिस्काउंट माइनस करने के बाद, तो ये आएगी 2,40,000। ऑलराइट गाइस, ये आएगी 43,200 कहाँ जाएगी? IGST में, तो ये आ जाएगा 43,200 और टोटल में ये टोटल जाएगा 2,83,200। ऑलराइट गाइस, I hope यहां तक आपको समझ आया होगा। लेकिन अभी ये खत्म नहीं हुआ है, अब मैं एक इंपॉर्टेंट चीज आपसे डिस्कस कर रहा हूं, that is freight charges payable. भैया यहाँ तो फ्रेट चार्जेस दिए हुए हैं लेकिन आपने तो दिखाया नहीं है। यस गाइस, यहाँ पर फ्रेट चार्जेस को दिखाया नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले इसको इसी कॉलम में, इसके लिए अलग से कॉलम बनता था, हम इसको अलग से कॉलम में दिखा देते थे, जैसे ये कॉलम्स बने, एक फ्रेट का भी कॉलम बन जाता था, दिखा देते थे, लेकिन अब नहीं दिखाया जाता है, क्योंकि पहले रेट जो होता था, रेट ऑफ जो वैट की बात करें वो सिमिलर होता था तो दिक्कत नहीं आती थी। लेकिन अब क्या हो गया, देखो अब गुड्स का रेट अलग हो सकता है, फ्रेट का रेट अलग हो सकता है। Let's suppose अगर हम बात करें यहाँ पर गुड्स के रेट की बात करें, गुड्स का रेट आपका 0 भी हो सकता है, 5% भी हो सकता है, 8 भी हो 5 भी हो सकता है, 12 भी हो सकता है, 18 भी हो सकता है, और कितना 28%, कुछ भी आप जिस चीज में डील कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग कुछ भी रेट हो सकता है। लेकिन जो फ्रेट के ऊपर रेट है वो आपका 18% है, वो अलग है। मान लीजिए आप 5% के गुड्स में डील कर रहे हो तो आपका जो जीएसटी लगेगा, इनपुट सीजीएसटी, एसजीएसटी या आईजीएसटी, वो 5 के अकॉर्डिंग लगेगा, लेकिन रेट के ऊपर कितना लगेगा 18%। तो दोनों अलग अलग है, तो कंफ्यूजन हो जाएगी। इसीलिए क्या बोला गया, इसको आप कहां दिखाइए, जर्नल प्रॉपर में दिखाइए। तो हमें ये जर्नल प्रॉपर में दिखाना पड़ेगा, और जर्नल प्रॉपर में हम कैसे दिखाएंगे, 10,000 का फ्रेट है पेएबल, मतलब अभी पे करना बाकी है, तो हम यहां पर क्या एंट्री करेंगे, that is freight account debit, ठीक है। कितना हो जाएगा, ये हम जर्नल प्रॉपर में करके दिखाएंगे 10,000। यहाँ पर क्या वर्ड यूज करेंगे गाइस, ध्यान रखना, यहाँ पर वर्ड यूज होगा इनपुट, इनपुट, और ये आउटसाइड the state है तो क्या वर्ड यूज होगा, IGST। कितना लगेगा, डेबिट हो जाएगा 18%, that is 1800, और 2 में फैशन हाउस, ठीक है गाइस, ये आ जाएगा 11,800। तो ये एंट्री हमारी जर्नल प्रॉपर के अंदर शो कर दी जाएगी, which is very important. I hope यहां तक आया होगा। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है, हमारे पास देखिए 10th की बात करते हैं, Purchase from Apollo garments Kerala, कितने का परचेज किया है, कितना परचेज किया, 65 shirt at the rate of 2000 per piece. तो यहां पर हम डेट लिखेंगे, अब क्या लिखेंगे, 10, क्योंकि मैं तो पहले ही लिखा हुआ है, that is Apollo garment Kerala, ठीक है, केरला से ही है। 65 shirt at the rate of कितने की है, that is 2000, और 80 टी शर्ट है 1500 की, ठीक है, ये आ जाएगा 2000, 2000 ईच, तो ये कितना आ जाएगा 60, ये आ जाएगा 1,30,000 डिटेल में आ जाएगा। और हमने क्या खरीदा है, 80 टी शर्ट्स, 80 है ना, 80 टी शर्ट 1500 की एक है, तो यहाँ पर आ जाएगा 80 T shirt at the rate of 1500 each, ठीक है गाइस। तो ये कितना हो जाएगा, 15 8 120, that is 1,20,000। तो यहाँ पर हमारा कितना हो जाएगा, that would be 2,50,000। उसके बाद ट्रेड डिस्काउंट कितना दिया हुआ है उसने, 20% दिया हुआ है, ट्रेड डिस्काउंट है 20%, और फ्रेट चार्जेस अगेन वहीं पर शो किया जाएगा जर्नल प्रॉपर में, तो माइनस होगा क्या, trade discount, that is 20%। Again guys मैं दोबारा बोल रहा हूँ कि आपको इसको ब्रैकेट में दिखाना है ताकि गलती ना हो। That would be कितना आ जाएगा 2 लाख, और विद इन अ स्टेट है तो हमें क्या लगाना है, ऐड करना है इनपुट CGST कितना 9%, ठीक है, और इनपुट SGST कितना आ जाएगा, that is 9%। All right guys, तो ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा 9% 18,000, और ये भी कितना हो जाएगा 18,000, और इसका हम टोटल कर देंगे यहाँ पर, that would be 2,36,000, ठीक है। और उसके बाद परचेज में क्या जाएगा, ट्रेड डिस्काउंट के बाद that would be 2 lakh, ठीक है। और उसके बाद इनपुट CGST में कितना जाएगा 18,000, SGST में कितना जाएगा 18,000, और यहाँ पर IGST में कुछ नहीं जाएगा और टोटल में जाएगा 2,36,000। I hope ये बात आपको समझ आई होगी, यहाँ पर अच्छे से क्लियर हुई होगी। देखिए थोड़ा सा आप देख लेना, लाइनिंग थोड़ी सी टेढ़ी हो गई होगी। तो यहाँ पर और ये हमारी देखिए ये हमारी एंट्रीज यहाँ पर नहीं आएंगी। अब बात आई फ्रेट चार्जेस की 2000, इसकी भी सेम यही एंट्री हो जाएगी 10 तारीख को। देखिए 10 तारीख को फ्रेट चार्जेस की क्या एंट्री होगी, फ्रेट account डेबिट कितना हो जाएगा 2000, ठीक है। अब यहाँ पर विद इन अ स्टेट है तो इनपुट CGST SGST लगेगा, इनपुट CGST account debit कितना हो जाएगा, that would be 9% 180 sorry, input SGST कितना हो जाएगा 180 account डेबिट, ठीक है। और 2 में किससे खरीदा है हमने, that is Apollo garment, ठीक है। तो ये आ जाएगा कितना 180 360 2360। तो ये डेट आ जाएगी 10th, यहाँ पर डेट है 2, ये आ जाएगी 10th। तो ये आपकी दोनों एंट्रीज कहाँ जाएगी, जर्नल प्रॉपर में। और आप at the end of the month, आप at the end of the month guys जो ये आपका टोटल आया है, देखिए यहाँ पर इसका टोटल करेंगे, ठीक है, वो कब होगा, May 31 को, ठीक है, May 31 को टोटल होगा, that would be 4,40,000, और ये कितना हो जाएगा 18,000, ये कितना हो जाएगा 18,000, और ये कितना हो जाएगा 43,200, और इसका टोटल यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये May 31 को हम इसका क्या कर देंगे टोटल। और ये हम, मैंने आपको बताया था 4,40,000, ये कहाँ जाएगा, परचेज account की डेबिट साइड पर, और ये जाएगा इनपुट CGST की डेबिट साइड पर, ये जाएगा इनपुट SGST की डेबिट साइड पर, और ये जाएगा इनपुट IGST की डेबिट साइड पर। और लास्ट थिंग, ये 2,83,200 ये कहाँ जाएगा, उसके रिस्पेक्टिव account जिससे खरीदा था फैशन हाउस की क्रेडिट साइड पर, और ये 2,36,000 ये जाएगा फैशन, ये जाएगा किसकी, अपोलो गारमेंट की क्रेडिट साइड पर। और जो हमने जर्नल प्रॉपर में डाली है उससे रिलेटेड भी लेजर में क्या कर दी जाएगी, पोस्टिंग कर दी जाएगी। We hope यहां तक आप लोगों को अच्छे से समझ आया होगा, अच्छे से क्लियर हुआ होगा। बाकी अगले लेक्चर में हम सेल बुक, फिर परचेज रिटर्न, सेल रिटर्न, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching this video.